ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। एक बहुत ही पावन घड़ी आने वाली है। कुछ दिन पहले दशहरा था, जिसमें कि हमने अनेक अनेक यंत्र मंत्र तंत्र सिद्ध किए और जितने भी ज़रूरतमंद थे उन सबको बांट दिए। अब कुछ दिन बाद जो है दिवाली आने वाली है और ये अवसर तांत्रिकों के लिए एक विशेष महत्व रखता है। इस काल में कोई भी तंत्र क्रिया की जाए तो वो सफल हो जाती है। मेरे काफ़ी ऐसे साधक हैं, कई मेरे ऐसे चाहने वाले हैं जिनका काम मैं बनाता रहता हूँ। समय समय पे उनको मेरी ज़रूरत पड़ती रहती है। तो क्या होता है कि कई बार जब वो काम करवाते हैं तो काम नहीं हो पाता है। और जब कभी एक ऐसा काल आता है, जब कभी होली दिवाली आती है, दशहरा आता है, उस समय पर अगर कोई मुझसे काम कराता है तो वो सटीक काम हो जाते हैं। क्योंकि इस काल में कुछ ऐसा होता है कि यदि आप कोई भी तंत्र मंत्र क्रिया करते हैं तो वो सटीक लग जाती है। एक बार यहाँ से कीजिए और इसके बाद सामने वाला जो है वो उससे बच ही नहीं पाएगा। मैंने बहुत बार ऐसा महसूस किया है। और जब भी कभी सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है या कोई ऐसा मुहूर्त होता है जब हम ये प्रयोग कर सकें तो उसमें जो सक्सेस रेट है वो बहुत ज़्यादा है। तो इन्हीं काल में मैं कुछ ऐसे यंत्र मंत्र तंत्र सिद्ध करता हूँ जो कि मानव जन का कल्याण कर सकें। तो माँ भगवती का आशीर्वाद पाने के लिए उन उनसे यदि आप चाहते हैं कि वो आप पर थोड़ी सी कृपा दृष्टि कर दें, आपके बारे में भी सोचें, तो आप ये जो है ये प्रयोग करके देखिएगा, आपके भंडार भर जाएंगे। माँ भगवती को अन्नपूर्णा भी कहा गया है और जहाँ पर माँ भगवती की दृष्टि पड़ जाए वहाँ पर कभी भी कंगाली नहीं आ सकती, टोटा तो टिकेगा ही नहीं। जहाँ जहाँ आप देखते हैं कि कोई कर्ज में पड़ा है, कोई किसी व्यसन में पड़ा है, कोई दरिद्रता से जूझ रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कुदृष्टि होती है मातेश्वरी की। और ये होती क्यों है? क्योंकि आपने सब कुछ छोड़कर मातेश्वरी से अपना नाता तोड़ लिया है।
अगर आप मातेश्वरी से अपना संपर्क रखें, उनसे बातें करते रहें, उनकी आराधना करें, तो कभी इस तरह का जो है समय आए ही ना। कर्जा और किसी भी तरह की ग्लानि, ये सब जो है मातेश्वरी की कुदृष्टि है, क्योंकि इनसे बड़ा कोई नहीं है। ब्रह्मांड में सबसे बड़ी है माया, और ये जो आप काया लेकर घूम रहे हैं, इस पर 24 घंटे जो है माया का असर रहता है। तो अपने जीवन में किसी भी प्रकार का कोई भी कष्ट हो, उसको दूर करने के लिए माया को प्रसन्न करना होता है। और माँ भगवती का एक दूसरा नाम माया भी है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इस मृत्यु लोक में आप किस तरह से अपना जीवन व्यापन कर सकते हैं। पैसों की अगर दिक्कत आ रही हो, कर्जा बहुत हो गया हो, किसी भी तरह से काम ना बन रही हो और दुकान बंद हो गई हो, दुकान बड़ी मंदी चल रही हो, रो रो कर काम हो रहा हो, तो आप इस प्रयोग को कर सकते हैं। एक बहुत बढ़िया बात ये हुई है कि जो जो मेरे यंत्र मंत्र तंत्र मैं सिद्ध करके रखता हूँ, वो सारे आपको काली विद्या डॉट कॉम पर मिल जाएंगे। तो जो संग्रह मैं कर रहा हूँ वो काली विद्या डॉट कॉम पर है। आप वहाँ पर जाकर कोई भी यंत्र ऑर्डर कर सकते हैं। जैसे मैंने अभी ये वीडियो बनाया और इसमें जो जो सामग्री लगेगी, जो जो इसमें तंत्र मंत्र यंत्र जो भी प्रयोग होगा, वो सारा कुछ आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा लघु नारियल के बारे में। आपने नारियल तो बहुत से देखे होंगे, बड़े नारियल, कोई पानी वाला नारियल होता है, कोई सूखा हुआ होता है, लेकिन लघु नारियल जो है वो आमतौर पर लोगों को नहीं दिखता, बहुत ही छोटा होता है, लेकिन इसके जो चमत्कार हैं वो बहुत बड़े हैं। माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए धनतेरस पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर धनतेरस पर ये उपलब्ध ना हो तो आप इसको दिवाली की रात्रि में भी कर सकते हैं। धनतेरस को हुआ क्या था कि भगवान धन धन्वंतरी आए थे, अवतरित हुए थे, समुद्र मंथन में से निकले थे और उन्होंने कुछ ऐसी औषध दी थी, कुछ ऐसी रसायनें दी थी इस मानव जगत को कि उनका कल्याण हो सके। और माँ भगवती का भी उसी दिन वार होता है। तो आप क्या कीजिएगा कि जैसे मान लीजिए आपकी दुकान नहीं चल रही है, इसके लिए आपको उपाय करना होगा कि एक लघु नारियल लीजिए और उसको अभिमंत्रित कीजिए माँ भगवती के इस मंत्र से, नमः कमलवासने स्वाहा। पूरी रात भर 1008 की संख्या में इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप करते करते आपको वो जो लघु नारियल है वो अपने हाथ में रखना है और माँ भगवती के आगे धूप दीपक जलाएं और नैवेद्य रखें और लोबान जलाएं, जो भी आप करते हैं पूजा में, तो ये सब करके आपको इसकी सिद्धि कर लेनी है।
इसके बाद इसको लाल कपड़े में बांध कर अपनी तिजोरी में रख देना है। चाहे वो दुकान हो, घर की तिजोरी हो, कहीं पर भी, जहाँ पर भी आप पैसे रखते हो, उस जगह में इसको स्थापित कर देना है। इसकी प्रतिष्ठा जो है, अगर आप ना कर पाएँ तो आप हमारी वेबसाइट से जाकर इसको प्रतिष्ठित प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि अगर इसमें ज़रा सी भी त्रुटि हुई तो ये किसी काम का नहीं होगा। आपको अगर एक्टिवेट चाहिए तो काली विद्या डॉट कॉम पर जाइएगा, वहाँ पर आपको हर एक यंत्र सिद्ध किया हुआ मिलेगा। तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं वहाँ से, और मैंने बता दिया आपको, आप ऐसे सिद्ध भी कर सकते हैं। दूसरा होता है अगर कर्ज हो गया हो, अगर कर्ज हो गया हो तो ग्यारह आपको नारियल लेने हैं। ग्यारह लघु नारियल लीजिए, उनको लाल कपड़े में लपेटिए और ईशान कोण में टांग दीजिए, अपने घर के ईशान कोण में टांग दीजिए। और इसके बाद भूल जाइए कि आपके ऊपर कोई कर्ज भी था, क्योंकि अगले एक हफ्ते के भीतर भीतर कुछ ऐसा होगा, कुछ ऐसा चमत्कार होगा कि आपके जितने भी उधार थे, आपकी जितनी भी गरीबी थी, सारी दूर हो जाएगी। माँ भगवती की जो कुदृष्टि है वो राजा को रंक बना दे, और जो उनकी करुणामयी दृष्टि है, जो अगर वो आप पर कृपा कर दें अपनी, एक बार देख लें तो समझिए कि संसार में ऐसा कोई भी इंसान, कोई भी देवता नहीं जो कि आपको रोक सके। अगर मातेश्वरी की दृष्टि आप पर हो गई तो उसके बाद आप पाएंगे कि जो ये माया है, जो ये संसार है, ये आपके ताल से ताल मिला रहा है। अगर कहीं काम ना बन रहा हो तो आप श्री सूक्त का पाठ करें जितना अधिक हो सके। त्रिकाल संध्या अगर आप कर पाएँ तो बहुत अच्छा है, क्योंकि बहुत से ऐसे क्लाइंट आते हैं जिनका कि कहीं काम नहीं बन रहा होता। तो आपको कुछ नहीं करना, बस एक बार श्री सूक्त का पाठ कीजिए। अगर आप पढ़ नहीं सकते तो उसको सुन लीजिए। सुनने से, श्रवण करने से भी बहुत अत्यधिक लाभ होते हैं। आप अगर त्रिकाल संध्या इसे पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो एक नाटकीय रूप से आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन होना शुरू हो जाएगा। त्रिकाल संध्या मैं आपको बता दूं, कईयों को नहीं पता होगा, त्रिकाल संध्या होता है सुबह, दोपहर, शाम। जब सुबह सूरज निकलने वाला हो उससे पहले का समय, उस समय आप इस श्री सूक्त का पाठ कर सकते हैं। दूसरा है दोपहर को बारह बजे, एक बजे कभी भी कर सकते हैं। तीसरा है जब सूरज ढलने वाला हो लेकिन ढला ना हो उस समय पर। तो ये जो संध्याएं होती हैं, जो आपका प्रभात होता है, इसमें जो भी किया कराया होता है, जो भी आप मंत्र तंत्र करते हैं, वो बहुत जल्दी लगते हैं, क्योंकि इस समय पोर्टल्स होते हैं जो खुलते हैं, बंद होते हैं। तो इस समय पर किया गया कोई भी कार्य बहुत अत्यधिक प्रभावी होता है।
अब आपको मैंने बता दिया, दुकान अगर बंद हो, मंदी चल रही हो तो उसका मैंने बता दिया आपको गले में लघु नारियल रखना है लाल कपड़े में लपेट कर। अगर कर्ज हो गया हो तो ग्यारह नारियल जो हैं लघु नारियल, उनको लाल कपड़े में बांध कर ईशान कोण में टांग दीजिए। अब आती है कि बहुत अत्यधिक गरीबी है, टोटे ने जो है घेर रखा है, तो आपको नित्य प्रतिदिन उठकर माँ लक्ष्मी की आरती करनी है, श्री सूक्त का पाठ करना है और एक लघु नारियल अपने मंदिर में रख लेना है और रोज़ उसको कुमकुम का टीका लगाना है। ऐसा आप प्रतिदिन कीजिए, क्योंकि जब भगवान से आप प्रतिदिन संपर्क साधते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके यहाँ पर टोटा टिक पाए। गरीब से गरीब भी मैंने अमीर होते हुए देखे हैं, बस इस छोटे से उपाय से। मेरे 25 साल का एक्सपीरियंस है कि जहाँ पर माँ मातेश्वरी की दृष्टि पड़ गई तो समझिए आपके जो हैं भंडार भर जाएंगे। बहुत ही प्रभावी, बहुत ही गूढ़ रहस्य है जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत से रिसर्च हुआ है इसके ऊपर। मैं न जाने कहाँ कहाँ किन किन से मिला हूँ और कैसे कैसे साधुओं से मेरी भेंट होती है, तो मैं आपको उसका वर्णन नहीं कर सकता। मुझे गालियाँ भी खानी पड़ती हैं, लेकिन किसी का भला हो उसके लिए ये सुनना, उनसे फिर भी बातें करना, तो ये ज़रूरी होता है ताकि ये ग्रंथ जो है, एक संग्रह जो है वो बन पाए। कई लोग ऐसे भी होते हैं, हठी होते हैं, उनसे बात करने में बहुत ही संकोच होता है, लेकिन फिर भी बात करनी पड़ती है। जैसे अघोरी हो गए, उनसे भी हमें ज्ञान प्राप्त करना पड़ता है, लेकिन हर कोई आपकी बात को नहीं समझ पाएगा, तो चाहे वो बुरा माने अच्छा माने, लेकिन ज्ञान जो है उसको तो अर्जित करना है। तो जो मैंने आपको बताया है ये अति गोपनीय विधियां हैं जो कोई आपको नहीं बताएगा। अगर कर्जा कुछ ज़्यादा ही हो गया हो और नौबत आ गई हो कि बस अब तो कुछ नहीं हो सकता, तो उस समय पर एक सटीक उपाय आप, आपको मैं बता देता हूँ कि अपने बाथरूम का जो गेट है उसको हमेशा बंद रखें, और जिस पर कर्जा हो रखा हो, जिसके नाम से कर्जा हो रखा हो, वो पूरे बाथरूम को साफ़ करे। और जो कमोड होता है, जो सीट होती है टॉयलेट की, उसको उसी व्यक्ति को साफ़ करना चाहिए जिस पर कर्जा हो रखा हो, अपनी खुद की। तो ऐसा करने से भी धन लाभ होता है। आपको एक बाल्टी पानी की भरकर बाथरूम में रख देनी है। जो हमारा मनी फ्लो होता है वो बाथरूम से कनेक्टेड होता है, तो आपको बाथरूम जो है वो स्वच्छ रखना है, बिल्कुल साफ़, और कोई लाइटिंग सी लगाइए अच्छी सी, और अपने कमोड को साफ़ रखिए खुद ही, किसी नौकर को कहकर नहीं, किसी अन्य से नहीं, बल्कि अपनी कमोड को आप खुद ही साफ़ करें। बाथरूम का गेट हमेशा बंद रखें और जो बाल्टी होती है बाथरूम की उसको भर के रखें। ऐसा करने से आपके आसपास जो है पॉजिटिव ऑरा आएगा और लक्ष्मी जो है वो आपके पास टिकनी शुरू हो जाएगी।
तो ये उपाय कीजिएगा और अपनी दिवाली को मंगलमय बनाइएगा। सभी को शुभ दीपावली और अब मुझे आज्ञा दीजिएगा। धन्यवाद।